G20 summit के दौरान आयोजित डिनर के लिए भेजे गए इनविटेशन पर प्रेसिडेंट ऑफ भारत लिखे जाने से एक नई बहस शुरू हो गई है। विपक्ष ने आशंका जताई है कि मौजूदा मोदी सरकार संविधान से भी INDIA शब्द हटा सकती है। विपक्ष का आरोप है कि ये सब सिर्फ इसीलिए किया जा रहा है क्योंकि विपक्ष ने अपने गठबंधन का नाम INDIA रख दिया। मीडिया भी इस खबर को खूब हवा दे रही है कि विशेष सत्र में एक विधेयक सरकार लाने वाली है और INDIA को संविधान से बाहर करने वाली है। दूसरी तरफ सरकार की तरफ से ऐसी किसी खबर पर मुहर नहीं लगी है, लेकिन इनकार भी नहीं किया गया है कि ये सब विपक्ष की अफवाह है, हम ऐसा नहीं करने वाले। तो ऐसे में इस पर अभी भी 50-50 का गेस लगाया जा रहा है। बीजेपी के तो कई नेताओं ने कहना शुरू कर दिया है कि अगर नाम बदला जाता है तो दिक्कत क्या है। इन सब चर्चाओं के बीच pakistan से खबर आई है कि अगर भारत अपने पुराने नाम INDIA को छोड़ देता है तो pakistan इसे अपना सकता है। हालांकि सरकारी तौर पर ऐसा कुछ कहा नहीं गया है, लेकिन देशों के नामों को लेकर हुई बहस और चर्चाएं पूर्व में भी काफी रोचक रही है। pakistan के स्थानीय मीडिया के हवाले से कहा गया कि अगर भारत INDIA नाम को छोड़ देता है तो pakistan इस पर अपना दावा ठोक सकता है। हालांकि ये भी बता दें कि pakistan के संस्थापक रहे Muhammad Ali Jinnah ने देश के विभाजन के समय INDIA नाम पर आपत्ति जताई थी। दूसरी तरफ काफी समय से pakistan में राष्ट्रवादी गुट INDIA नाम पर दावा ठोकते रहे हैं, क्योंकि INDIA नाम सिंधु नदी के अंग्रेजी नाम इंडस से आया है और मौजूदा समय में ये नदी pakistan में ही बहती है। साल 1947 में जब दोनों देशों का बंटवारा होना था और बाकी प्रक्रियाएं चल रही थी, तो एक कार्यक्रम में Muhammad Ali Jinnah को pakistan के governor general of Lord Mountbatten को भारत के गवर्नर जनरल की हैसियत से बुलाया गया था। इस दौरान कहीं INDIA लिखा देख Jinnah भड़क गए और उन्होंने माउंटबेटन को चिट्ठी लिखी, जिसमें Jinnah ने लिखा, यह अफसोस की बात है कि हिंदुस्तान ने INDIA शब्द अपना लिया है जो निश्चित रूप से भ्रामक है। Jinnah की आइडियोलॉजी ही थी कि वो चाहते थे कि मुस्लिमों का देश pakistan है तो हिंदुओं का देश हिंदुस्तान। उधर हमारे देश में भी बहुत कंफ्यूजन थी। विभाजन से पहले यूनियन ऑफ INDIA नाम पर मुस्लिम लीग ने भी आपत्ति जताई थी। संविधान सभा में भी INDIA नाम को लेकर खूब बहसें हुई। हालांकि किसी एक नाम पर सहमति ना बनने पर यह तय हुआ कि INDIA और भारत दोनों नामों का इस्तेमाल किया जाएगा। यही वजह है कि संविधान में INDIA that is Bharat लिखा गया है। एक और बात, सोशल मीडिया पर काफी लोग ये कह रहे हैं कि INDIA नाम अंग्रेजों ने दिया है। ये बात खुद वीरेंद्र सहवाग ने भी कहा है। लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ये नाम हजारों सालों पहले ही अस्तित्व में आ चुका था। ग्रीक विद्वान थे मेगस्थनीज, कहा जाता है वो सम्राट चंद्रगुप्त के दरबार में राजदूत के रूप में आया था। उनकी एक किताब भी थी इंडिका, और उन्होंने ही इंडस नदी से इंडू, INDIA और कई नाम निकाले थे, जो धीरे धीरे बदलते बदलते INDIA हो गया।
खैर, भारत, INDIA, भारतवर्ष, हिंदुस्तान, हिंद देश सब एक ही देश के नाम है और हम सभी इन्हें कहीं ना कहीं इस्तेमाल करते हैं। लेकिन फिलहाल देश में बहस छिड़ी हुई है INDIA और भारत को लेकर। अब देखना होगा कि वाकई विशेष सत्र में INDIA का नाम हटाने के लिए विधेयक लाया जाता है।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News24.